हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मंजरी आज किस वीडियो में मैं बात करूंगी बायमेट्रिक इंस्ट्रक्शन लैटर की यह वर्ड काफी फैमिलर होगा उन स्टुडेंट्स को जिनको इमेल्स रिसीव हो रही हैं बट फॉर्मली बड़े क्वेशन आ रहे हैं इसको पहले बताऊंगी इसका रिजन कि यह क्यों हो रहा है और दूसरा जिनको इमेल्स आ रही है तो उसके कैसे प्रसीड करना है उसका प्रसीजर बताऊंगी और बायमेट्रिक कैसे समिट करना है तो सबसे पहले जिनको रसीव नहीं हो रहा उनका यह कारण भी हो सकता है क्योंक जैली चेंडिगर इन सब जगह में open हुई है बट 25 कोई applicable होगी बट सबसे पहले जो priority मिलेगी वह family स्टेक को मिलेगी और उसके बाद 2nd December में students को priority मिलने शुरू होगी तो यह तो सबसे बड़ा reason था कि जिनको emails नहीं receive हो रही कुछ को नहीं receive हो रही पर जिनको receive हो रही है उनका जो biometric कैसे submit करना है वह मैं आपको आज बताने वाली हूं सबसे पहले जब आप आपको जो email आएगी जब आप email open करोगे तो उसमें लिंक होगा नीचे लिंक होगा आपने वह क्लिक करकर से open करना है new window में उसके बाद मैं आपको instructions बताने जारी हूं आप लैब भी ले सकते हैं इस वीडियो में इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं और देख भी सकते हैं कि please not the following यह आपको head title आएगा जब आप अपना link open करोगे तो उसमें जो second line है उसमें लिंक होगा तो आप आपने वह क्लिक करना है और उसमें आएगा आपका उपर headline title में book and appointment book and appointment में सब आपने go through करना है और नीचे जाकर आपको third point में email का एक बड़ा बड़ा option नज़र आएगा वह आपको third point में option नज़र आएगा उसमें जाना है और उसमें लास्ट में blue में लिखा होगा web form अपने web form में जाना है web form में जाकर ही आपका जो इसका procedure स्टार्ट होगा तो जब आप web form में जाओगे तो आपको एक new window खुलेगी वह लिंक उपन होगा web form का तो उसमें एक है टाइटल आएगा COVID-19 के updates का तो वह पूरा आप go through कर लोगे उसमें क्या लिखा है मैं आपको बता जेती हूं कि उसमें सबसे पहले तो यह लिखा है कि 20th of November को six cities में biometric open हुई थी जो थी हमारी डैली जलंदर चंडिगर मुंबाई एहमदाबाद और बैंगलूरू यह तो जह शहर जिसमें हमारा biometric open हुआ था तो यह सारे points जो COVID-19 की update है जो आपकी mail में ही आ रहे है उसमें लिखा हुआ है फिर उन्होंने कहा है 25th of November जो biometric है तो family class को priority मिलेगी जैसे कि हमने पहले भी डिसकस किया उसके बाद जो है open होगा यह कुछ शहरों में उनका नाम है कैलकटा चन्नाई हैधराबाद और पुने तो यहां पर open होगा बाद में biometric यह open होगा 25th of November को बट यह भी family class को priority देंगे और student को priority after second December मिलेगी तो यह तो थे हमारे जो book and appointment के अंदर COVID-19 की updates तो उसमें उन्होंने students के लिए कहा है कि second December 2020 में उनका खुलेगा तो उसका काफी बड़ा आपको वह go through करना है और उसमें नीचे एक blank आएगा जिसमें आपने अपनी nearby city select करनी है for example मैं पंजाब में रहती हूं तो मैं अपनी नियर्बाइज आपने वह थोड़ा से इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना है पढ़ लेना वैसे फॉर्मल ही होता है उसके बाद उसके लास्ट में जब आप चंडिगर डालोगे अपनी nearby city for example तो लास्ट में दुबारा वेब फॉर्म आएगा ब्लू में तो जब आप वेब फॉर्म आप उसमें टैप करोगे तो एक न्यू विंडो खुलेगी उसमें आएगा जो में बायमेट्रिक समिशन का प्रोसेस है वह उसके अंदर है तो उसमें आएगा आपकी अपॉइंट्मेंट टाइप जो लिखा होगा और उसमें लिखा होगा शुडियूलिंग वह तो उसके अंदर मैंशन होगा फिर आपके पास फिलिंग दी ब्लैंक्स आएंगे जिसमें आपके पास तीन आप्शन आएगे वैक का दूसरा नंबर ओफ एप्लिकेंट का और त इसको जितनी आई वैसे तो आपने वन समिट करना है उसके बाद आता है बी आई एल नंबर तो बी आई एल नंबर तो हमारा बायमेट्रिक लेटर ही हुआ जो हमारा लेटर है तो उसमें जो आपको एमेल आया होगा ना उसमें आपकी अप्लिकेशन नंबर होगा डिजिट में आपने वो डीजिर्स वाला नंबर कॉपी करके यहां पर बी यह आई एल नंबर में सब्मिट करना है तो उसके बाद आपका होगा कनफर्म का ऑप्शन जब आप कनफर्म करोगे तो वह आएगा क्योंकि अपने नहीं होगा क्यूंकि अभी सब्सक्राइब को यह अएगा तो जब आप और करी ओनिधू भरी घंड झाले कीई मृत पर आपका सब्मिट के जा आदे तो अब ढूरेंG hemos नहीं है तो यह आप 2nd of December में दोबारा जो है अपना फिलिन कर सकते हो और Biometric अपना सब्मिट कर सकते हो यह था पूरा आपका प्रसीजर कैसे अपने अपना Biometric सब्मिट करना है इसमें लास्ट पॉइंट में आपको इंपोर्टन पॉइंट यह पताऊंगी कि यह यह जो होता है Biometric हमारा लैक्टर की जो इनफरमेटिक लैक्टर का प्रसीजर है यह सारा Digitalized है पतले इसमें जब आप फिलिन करोगे तो आपको जो डेट है वो आपके according नहीं मिलेगी वो पिछे से ही auto generate होकर आपके पास आएगी तो डेट ओ डेए आपको नहीं अपने according मिलने वाला वो आटो जुनरेट होकर ही आपके पास आएगा बट आप हाँ center decide कर सकते हो लैक्ट जैसे मैंने जंडिकर select किया था तो आप center कोई भी अपना nearby जो आपको साथ में लगता है वहां पर आपको select कर सकते हो और center के बाद जो आपको given time होगा तो मैंने पहले पिछली वीडियो में भी यह कहा था कि जो आपको slot मिला होगा उस slot में पहले ही पहुँच जाना क्योंकि अगर आपने इस बार submit करा तो most probably आपका number बहुत लेट आएगा बाद में क्योंकि number of applicants बहुँच जाना है तो last but not least 2nd of December को student class खुलने वाला है और 25th of November को family class खुलने वाला है तो जिनको email receives हो चुकी है सबसे पहले उनको congratulations और जिनको नहीं हुई है तो don't worry उनको हो जाएंगी और अपना जो समिट है वो 2nd of November को और December को अप समिट करना शुरू कर देना तो हब यह वीडियो आपको बहुत helpful होगी अगर आपको कोई और problem भी है या confusion भी है तो आप हमें contact भी कर सकते हैं online contact भी कर सकते हैं या आप अपनी original जो documents लेकर हमारे office भी visit कर सकते हैं thank you